देखो, हम लोग सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक पे आते हैं, जो है find the order of matrix. देखो मैक्सिमम जन को ना मिस्टेक इसी में होता है और ये बोर्ड्स में ना हर अल्टरनेट ईयर में आता है, ठीक है। तो ध्यान से समझना, तीन चार क्वेश्चन डिस्कस करेंगे जितना हो पाएगा, ठीक है, क्लियर कर लेना एकदम, ये सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखो सबसे पहले देखो, एम एक मैट्रिक्स है और ये एक मैट्रिक्स है। इस मैट्रिक्स का अगर ऑर्डर देखेंगे तो क्या है, टू इंटू टू है। और ये जो मैट्रिक्स है इसका देखो रो कितना है, एक है, कॉलम कितना है, दो है, तो ये क्या है, वन इंटू टू। यही है हम लोग का रो और कॉलम। हम लोग को पूछा गया है कि मैट्रिक्स एम, एम का ऑर्डर क्या होगा। तो देखो हम स्टार्टिंग से बता रहे थे, कभी भी दो मैट्रिक्स आपस में कब मल्टीप्लाई होता है, जब इसका आखिरी वाला टर्म, जैसे मान लो इसका जो भी ऑर्डर होगा मान लेते हैं एक्स और वाई होगा, एक्स इंटू वाई है, ठीक है। अब हम एक्स और वाई का वैल्यू फाइंड करते हैं। सबसे पहला चीज देखो, मल्टीप्लाई कब पॉसिबल होता है, जब इसका वाई और इसका वैल्यू, मतलब इसका आखिरी जिससे मल्टीप्लाई हो रहा है उसका आखिरी टर्म और इसका पहला टर्म जब सेम होता है तभी मल्टीप्लाई पॉसिबल है। तो इसका मतलब हम लोग को पता लग रहा है वाई का वैल्यू क्या होना चाहिए, टू होना चाहिए। और दूसरा हम ये भी बताए थे, जब मल्टीप्लाई हो जा रहा है तो इस टर्म का जो मैट्रिक्स एम है इसका पहला टर्म और इसका सेकेंड टर्म, मतलब इसका पहला टर्म और इसका आखिरी टर्म अगर हम लोग देखेंगे, दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो ये निकलता ऑर्डर ऑफ मैट्रिक्स, ठीक है। तो यहाँ अगर कंपेयर करेंगे, देखो ये टू इस टू के बराबर होगा तो एक्स का वैल्यू क्या होना चाहिए, वन, तो एक्स का वैल्यू क्या हुआ, वन। देखो फिर से रिपीट करा रहे, मल्टीप्लाई तभी पॉसिबल है जब इस मैट्रिक्स का सेकंड वाला ऑर्डर, सेकंड वाला जो टर्म है और इसका पहला वाला टर्म सेम होगा। तो मतलब ये दोनों क्या होना चाहिए, सेम होना चाहिए। दूसरा टर्म जो भी हम लोग का बन रहा है मैट्रिक्स, इसका जो भी ऑर्डर हो रहा है, ये ऑर्डर कहाँ से निकलता है, इसका पहला टर्म से और इसका सेकंड टर्म से, मतलब x into two करेंगे तो इक्वल होगा वन इंटू टू से, ठीक है। तो x का वैल्यू किसका इक्विवेलेंट होना चाहिए, वन का, तो x का वैल्यू वन आ गया। तो इसका मतलब क्या है, m का जो भी ऑर्डर होगा, m का ऑर्डर क्या होना है, x का वैल्यू क्या है, वन है, तो m का ऑर्डर होना चाहिए वन इंटू टू, ठीक है। वन इंटू टू क्यों हो रहा है, क्योंकि y का वैल्यू देखो ये निकला, x का वैल्यू ये निकला है, तो ऑर्डर क्या होना चाहिए, वन इंटू टू। यहां तक क्लियर है हम लोग का, ठीक है। अब देखो आगे बढ़ते हैं, फाइंड द मैट्रिक्स एम। अब देखो ऑर्डर हम लोग को पता लग गया, वन इंटू टू मतलब क्या होता है, एक रो है दो कॉलम है, एक रो दो कॉलम मतलब क्या, हम एक टर्म मान सकते हैं ए बी, मैट्रिक्स एम को हम ए बी मान लिए, दो टर्म अंदर मान लिए, इसको मान लिए सपोज लेट मान लिए, लेट करके, ठीक है। अब यहाँ पुट करते हैं तो क्या होगा, ए बी यहाँ क्या है one one zero two, equivalent किससे है, वन टू से, ठीक है। मल्टीप्लाई करते हैं, पहला रो इससे करेंगे, ये इससे मल्टीप्लाई होगा तो क्या आएगा नेक्स्ट स्टेप में, ए इंटू वन होगा A plus this into zero होगा जीरो, ठीक। फिर पहला रो सेकंड कॉलम से करेंगे तो क्या आएगा, वन इंटू ए ए होगा प्लस टू बी होगा। ये इक्विवेलेंट किससे है, वन और टू से है, ठीक है। तो ए का वैल्यू ए प्लस जीरो क्या होता है, ए होता है, तो ए का वैल्यू क्या आना, वन, तो ए का वैल्यू आ गया वन। और देखो यहाँ पे ए प्लस टू बी का वैल्यू क्या दिया है, टू दिया है, तो ए का वैल्यू क्या आना है, वन आना है, plus two B equals to क्या है, टू है, तो वन उधर जाएगा तो क्या आएगा, टू बी इक्वल्स टू क्या आना है हम लोग का, two minus one that is one, तो बी का वैल्यू क्या आएगा, वन बाई टू। तो ए का वैल्यू मिल गया और बी का वैल्यू मिल गया, तो यह है Order of Matrix। देखो सेकेंड क्वेश्चन देखते हैं, देखो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है हम लोग का क्या, two one minus three four, x है मल्टीप्लाई में, इक्वल है हम लोग का सेवन और सिक्स से। पहला क्वेश्चन पूछा find the order of matrix, same question है, ठीक है। तो ऑर्डर कैसे निकलेगा, देखो सबसे पहले इसका ऑर्डर देखेंगे तो इसका ऑर्डर क्या है हम लोग का, टू इंटू टू है, ठीक। इसका ऑर्डर हम लोग को पता नहीं है तो मान लेते हैं एक्स इंटू वाई होगा कुछ ऑर्डर। इसका ऑर्डर देखते हैं, ठीक है। तो इसका ऑर्डर क्या है हम लोग का, कितना रो है, दो रो है, तो टू इंटू कॉलम कितना है, एक है, तो टू इंटू वन हुआ। अब हम तुम लोग को पहले बताए थे ये दोनों टर्म क्या आना है हम लोग का, सेम आना है, तो मतलब एक्स का वैल्यू क्या आएगा, टू आएगा। वैसे ही वाई का वैल्यू चेक करते हैं, मतलब टू इंटू वाई मिला के ये दोनों आना है, तो कंपेयर करो, देखो टू इंटू वाई इक्वल आना है किससे, टू इंटू वन से, मतलब ये दोनों मिला के क्या आना है, ये आना है। तो अब कंपैरिजन करो, टू टू के बराबर है तो वाई का वैल्यू क्या होना चाहिए, वन, तो वाई का वैल्यू वन होगा। तो इसका मतलब क्या हुआ, जो भी मैट्रिक्स एक्स आ रहा है इसका ऑर्डर क्या आ रहा है, एक्स का ऑर्डर, एक्स का, एक्स का ऑर्डर क्या आएगा बताओ, टू इंटू वन आएगा, क्योंकि एक्स का वैल्यू टू आया, वाई का वैल्यू वन आया, तो टू इंटू वन आना है। इतना क्लियर हो गया। जब दो रो और एक कॉलम हुआ, दो रो एक कॉलम में हम मान सकते हैं ए बी टर्म को, एक्स का वैल्यू को हम मान लिए, ठीक है। देखो ए और बी है, क्यों लिए ए और बी इस तरह और यहाँ पे ऐसे क्यों लिए, क्योंकि यहाँ पे देखो ऑर्डर क्या था वन इंटू टू, यहाँ ऑर्डर क्या है two into one, two into one मतलब दो रो है एक कॉलम है, ठीक है। तो एक्स का मिल गया हम लोग का वैल्यू। अब यहाँ देखते हैं, यहाँ देखेंगे तो क्या है two one minus three four, x का वैल्यू क्या है ए बी इक्वल किससे होगा हम लोग का, सेवन और सिक्स से होगा। अब देखो पहला रो पहला कॉलम से करेंगे, टू इंटू ए क्या आएगा, टू इंटू ए आएगा टू ए, दिस इससे मल्टीप्लाई होगा तो क्या आएगा प्लस बी। फिर क्या करेंगे, सेकेंड रो पहला कॉलम करेंगे, सेकेंड रो करेंगे तो सेकेंड रो क्या है माइनस थ्री इंटू ए क्या होगा minus three a plus four into b that is four b, equal किससे होगा सेवन और सिक्स से। अब देखो पहला टर्म पहला का बराबर है, इसका मतलब क्या होगा two a plus b equal to seven. दूसरा देखते हैं, दूसरा इक्वेशन क्या आएगा minus three a plus four b equal to six. अब देखो दोनों को साइमल्टेनियस सॉल्व करना, अब साइमल्टेनियस सॉल्व करने के लिए हम बी को सेम करते हैं। अब बी को अगर सेम करेंगे तो यहाँ पे फोर बी था तो ऊपर टर्म को क्या से मल्टीप्लाई करेंगे, फोर से करेंगे, तो नेक्स्ट स्टेप में क्या आएगा फोर टू ज़ा एट ए plus four into b क्या आएगा? Four b equal to seven four क्या आएगा? ट्वेंटी एट। नेक्स्ट टर्म देखते हैं, नेक्स्ट टर्म क्या है? Minus three a plus four b equal to क्या है? सिक्स है। अब देखो प्लस प्लस यहाँ माइनस होगा, ये कट गया टर्म, ये माइनस है तो यहाँ क्या होगा? प्लस, तो प्लस एट और प्लस थ्री, आठ तीन कितना होगा? आठ तीन ग्यारह होगा, इलेवन है। यहाँ देखते हैं ये प्लस है प्लस है माइनस करेंगे तो एट माइनस सिक्स क्या आएगा? यहाँ पे आएगा ट्वेंटी टू। तो देखो इलेवन ए का वैल्यू है ट्वेंटी टू, तो ए का वैल्यू क्या आना है? टू। तो वैसे करके एक इक्वेशन में पुट करते हैं तो बी का वैल्यू क्या आएगा हम लोग का? तो बी का वैल्यू देखो क्या आना है, बी का वैल्यू आना है थ्री, और ये हो जाता है हम लोग का सॉल्यूशन। इसी तरह जितना भी ऑर्डर ऑफ क्वेश्चन होता है इसको ऐसे सॉल्व करते हैं, ठीक है।